Realme five Pro versus Redmi K twenty Pro camera test comparison video में आप सबका स्वागत है। Technical guru atul में आप सबका स्वागत है। मैं हूं अतुल डोबरिया। अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन जरूर दबाना। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए कैमरा टेस्ट स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर अगर बात करें कैमरा की तो यहाँ पर आपको फाइव प्रो में भी अभी जो अपग्रेड वर्जन में काफ़ी अच्छा अड़तालीस मेगापिक्सल का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर यहाँ पर भी बात करें तो आपको यहाँ पर एक अड़तालीस के साथ एक टेलीफोटो जूम लेंस काफ़ी अच्छा मिलता है। अगर यहाँ बात करें तो एक दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस एक्स्ट्रा मिलता है। सेल्फी की बात करें तो सोलह मेगापिक्सल प्लस बीस मेगापिक्सल है, तो यहाँ पर भी काफ़ी सारी टक्कर मिलेगी। खास करके आपको आउटडोर, लो लाइट, इंडोर और जूम टेस्ट के अंदर और बोल सके तो नाइट मोड के अंदर, नाइट मोड में काफ़ी अच्छा अपग्रेड देखने को मिल जाएगा के ट्वेंटी प्रो। तो बहुत से फोटोग्राफ इंक्लूड कर दूंगा, low light, zoom test, indoor, outdoor सारे। और आपको जो है नाइट मोड में काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलता है, उसके भी काफ़ी सारे फोटोग्राफ यहाँ पर दिखाऊंगा और साथ में काफ़ी सारी जानकारी भी। तो चलिए कैमरा टेस्ट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मॉर्निंग फोटोग्राफ से। एक बहुत ही ज़रूरी बात बता रहा हूँ, आप अपने मोबाइल में H D plus, full H D plus, I P S या एमोलेड डिस्प्ले, आपका मोबाइल कौन सा है उस हिसाब से आपको भी रिजल्ट दिखाएगा। मैं यहाँ ये सारे फोटोग्राफ जो एच डी प्लस अपने लैपटॉप के अंदर यूज़ कर रहा हूँ, वहाँ पर मुझे जो रिजल्ट दिख रहा है वो ही मैं आपके सामने जो बयान कर रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट ट्रू अपनी ओर से। लेकिन अगर आप एमोलेड डिस्प्ले वाला मोबाइल यूज़ करते हो तो आपको उस हिसाब से रिजल्ट दिखाई देगा। इस चीज़ को याद रखना। पुराने कलर टीवी और अब के टीवी और फोर के टीवी में सब में कलर टोन अलग अलग होता है, ठीक वैसे ही सभी मोबाइल के अंदर अलग अलग कलर टोन्स होते हैं डिस्प्ले के अंदर, तो उस हिसाब से आपको भी रिजल्ट्स दिखाई देगा। लेकिन मुझे जो लैपटॉप के अंदर रिजल्ट्स दिख रहा है वो रिजल्ट्स वही रिजल्ट्स मैं आपको जो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इस चीज़ को आप याद रखना, ताकि आपको जो भी कलर टोन में जो भी जो भी मतलब प्रॉब्लम वगैरह हो, आप में से काफ़ी सारे लोग के ट्वेंटी प्रो यूज़ कर रहे हैं, तो क्या आपको यहाँ पर रेड कलर का फेस वगैरह सेल्फी में दिख रहा है, वो चीज़ भी मुझे कमेंट में ज़रूर बता देना। तो ये हो गया हमारे मॉर्निंग फोटोग्राफ। यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों में बहुत ही अच्छी फोटोग्राफ मिल रही है। लेकिन आपके पास काफ़ी लोगों के पास के ट्वेंटी प्रो है, तो क्या आपको यहाँ पर रेड कलर का फेस मिल रहा है? मुझे तो दोनों में काफ़ी अच्छी फोटो मिल रही है, डिटेलिंग वाली, थोड़ी सी लाइट, थोड़ी सी एक डार्क है, थोड़ी सी कलर टोन वाली है, काफ़ी अच्छी फोटो मिल रही है। साथ में आपको यहाँ पर थोड़ी सी नॉइस मिलेगी, क्योंकि मेरे यहाँ बहुत ही ज़्यादा बारिश है। पचास साल को जो है रिकॉर्ड टूट गया है, सत्तावन इंच तक जो है बारिश पहुँच गई है कुछ ही दिन में। तो आउटडोर में चलते हैं, यहाँ पर आप फ्लावर्स वगैरह में देख सकते हो, पहले काफ़ी कम लाइट थी, काफ़ी ज़्यादा हो गई। मैंने यहाँ दोनों में एक्सपर्ट और प्रो मोड का यूज़ किया, कलर टोन कम किया, लाइट्स कम की, ज़्यादा की। यहाँ पर आप देख सकते हो एक में बहुत ही अच्छा कलर टोन मिल रहा है, एक में नेचुरल। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है, आपको नेचुरल या कलर टोन कौन सी चीज़ अच्छी लगती है। मैंने यहाँ पर प्रो मोड और एक्सपर्ट मोड का यूज़ करके दोनों में जो है पिक्चर सेम करने की कोशिश की। हालांकि डे लाइट में था तो डे लाइट में डिस्प्ले में उतना विजिबिलिटी नहीं होती है, फिर भी मैंने कोशिश की कि एक जैसी पिक्चर दिखाऊं। यहाँ पर हल्के पीले कलर के पत्तों वाले फ्लावर्स की बात करें यहाँ पर एक नॉर्मल फ्लावर्स की बात करें, रोज़ फ्लावर्स की, ये नॉर्मल फोटो है। फिर कुछ एक कलर टोन अलग अलग चेंज कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो कलर टोन के हिसाब से नेचुरल, यूनिक और नेचुरल, तो ये सारी फोटोग्राफ मिल रही है आपको। आप यहाँ पर कौन से मोबाइल यूज़ कर रहे हो ना उसके ऊपर भी आपको रिजल्ट्स मिलेगा। मैं यहाँ पर लैपटॉप में जो यूज़ कर रहा हूँ, आपको जो दिखा रहा हूँ, उसमें भी फ़र्क होता है। आपके मोबाइल में जब व्यू करते हो तो उसमें भी फ़र्क मिलता है। यहाँ पर आपको तीन कलर टोन एक्स्ट्रा मिल जाएंगे के ट्वेंटी प्रो के अंदर। यहाँ पर लास्ट में दो ब्लैक एंड वाइट फोटो मिल जाती है। लाइट की बात करें तो थोड़ी सी लाइट रिफ्लेक्शन मिल रही है, लेकिन डिटेलिंग में कोई कमी नहीं है के ट्वेंटी प्रो के अंदर। फिर नॉर्मल से एक सेंटीमीटर से भी छोटे फ्लावर्स की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छा लाइट वाला फोटो मिल जाता है के ट्वेंटी में। लेकिन मैक्रो शॉट आप जो है यहाँ पर फाइव प्रो के अंदर ले सकते हो, तो इस चीज़ को याद रखना। फिर छोटे छोटे दाने वाले फोटो तो काफ़ी अच्छी लाइट मिल गई, वहाँ पर नेचुरल टोन मिलता है के ट्वेंटी प्रो में, वहीं पर मैक्रो शॉट भी ले ली। यहाँ पर सेल्फी की बात करें तो काफ़ी अच्छी लाइट्स हमें दिखाई दी एक जगह पर फाइव प्रो के अंदर, आप देख सकते हो फेस के ऊपर थोड़ा सा रेड कलर हमें मिलता है के ट्वेंटी प्रो के अंदर। तो उसके डिस्प्ले और उसके अंदर जो कलर टोन है वो भी काफ़ी अच्छा है। कलर टोन से डिटेलिंग वगैरह भी काफ़ी उभर कर आ जाती है। हालांकि बीस मेगापिक्सल है तो डिटेलिंग मिलनी ही मिलनी है। बाकी यहाँ पर अगर बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी फोटो मिल जाती है, काफ़ी सारे कलर टोन, लाइट सब कुछ यहाँ पर बैक साइड में तो आप चेंजेस कर ही सकते हो, तो इस चीज़ को याद रखना। यहाँ पर अगर पोर्ट्रेट की बात करें तो आपको डेप्थ कंट्रोल मिल जाती है के ट्वेंटी प्रो के अंदर, कम ज़्यादा कम कम बैकग्राउंड ब्लर, कुछ ज़्यादा और ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर जो आराम से कर सकते हो। यहाँ पर अगर सेल्फी पोर्ट्रेट की बात करें तो वहाँ पर भी आप जो है डेप्थ ऑफ फील्ड कम कंट्रोल कर सकते हो आराम से। के ट्वेंटी प्रो के अंदर थोड़ा कम था, फिर मैंने यहाँ पर बैकग्राउंड बहुत ही ज़्यादा ब्लर कर दिया। एच डिटेक्शन दोनों में काफ़ी अच्छी है, दोनों में सेम है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, इसलिए मैं आपको जूम करके नहीं दिखा रहा हूँ, इस चीज़ को याद रखना। यहीं पर पेड़ की छाँव में बात करें, सामने से सनलाइट रिफ्लेक्ट होकर आया है, उस कंडीशन में काफ़ी अच्छी फोटो, थोड़ी सी अच्छी लाइट वाली हमें के ट्वेंटी प्रो में मिल रही है। वहाँ पर सुबह की लाइट थी येलो कलर्स की, तो वहाँ पर के Realme five Pro जो है नेचुरल यूनिक व्यू दे रहा है, इस चीज़ को भी याद रखना। और के ट्वेंटी प्रो अच्छा कलर और अच्छा जो बैलेंस करके भी दे रहा है, दोनों में पिक्चर सेम मिल रही है। यहाँ पर सेल्फी की बात करें तो थोड़ा सा रेड फेस मिला के ट्वेंटी प्रो के अंदर, बाकी ओवरऑल डिटेलिंग बहुत ही अच्छी मिल जाती है, थोड़ी सी ज़्यादा मिलती है के ट्वेंटी प्रो के अंदर बीस मेगापिक्सल से। कुछ एक नेचुरल व्यू की बात करें तो ज़्यादा सनलाइट तो थी नहीं, थोड़ी सी डार्क थी, तो उस कंडीशन में ऑलमोस्ट दोनों में काफ़ी अच्छी फोटो मिल जाती है, कोई ज़्यादा कलर्स में डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है लाइट्स के अंदर। यहाँ पर हल्के पर्पल कलर के फ्लावर की बात करें तो थोड़ी सी लाइट अच्छी मिलती है के ट्वेंटी में। यहाँ पर हल्के से पीले कलर के फ्लावर की बात करें के ट्वेंटी में प्रो में आपको जो थोड़ा सा कलर ज़्यादा था, मैंने यहाँ पर एक्सपर्ट मोड करके कम करने की कोशिश की, लेकिन हालांकि डे लाइट में मैं ये फोटोग्राफ क्लिक कर रहा था तो मुझे सनलाइट के ऊपर जो है सनलाइट में जो ज़्यादा डिस्प्ले में विजिबिलिटी नहीं मिलती थी, तो उस हिसाब से मैं यहाँ पर जो है फोटो क्लिक की। अगर मैं चाहो तो ज़्यादा अगर स्ट्रगल करो तो दोनों में आप सेम पिक्चर्स क्लिक कर सकते हो। जूम की बात करें नॉर्मल फोटो सामने एक जो छोटा सा मकान है, लगभग तीन सौ मीटर या चार सौ मीटर दूर है, ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पर मैं टू एक्स जूम फिर फोर एक्स जूम वगैरह लगा देता हूँ। तो इस कंडीशन में ऐसा व्यू आप देख सकते हो, थोड़ी सी लाइट में चेंजेस हो रही है। यहाँ पर Realme five Pro में कोई लाइट में चेंजेस नहीं हो रही, जो सेम मिलता है पिक्चर्स वही मिल रही है। लेकिन K twenty Pro के अंदर आपको टेलीफोटो जूम लेंस का जो सपोर्ट मिलता है, उससे जो पिक्चर्स काफ़ी अच्छी जो है डिटेलिंग वाली मिल जाती है। इस चीज़ को आप नोट कर सकते हो, आराम से देख सकते हो, चाहो तो बड़ी स्क्रीन में देख सकते हो। और यही कैमरा टेस्ट अगर मैं बताऊं, यहाँ पर नाइट मोड के अंदर बात करूँ तो दोनों मोबाइल के अंदर जब मेरे हाथ में थे, हैंड्स ऑन कर रहा था फोटोग्राफी, तो मुझे एट प्रो में सॉरी फाइव प्रो में काफ़ी अच्छी लाइट मिल रही थी, दिखाई दे रही थी फोटो। लेकिन यहाँ पर लैपटॉप में आप देख सकते हो दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस मिल रहा है। अगर कभी भी आपको मौका मिले ना, कोई भी अच्छा फ़ोन बाय करना हो तो हैंड्स ऑन ज़रूर करना, जिससे आपको जो है कलर टोन वगैरह उस डिस्प्ले का पता चल जाएगा, जिससे आप रिजल्ट्स में और भी जो है अच्छे से मॉडिफाई कर पाओगे। यहाँ पर सेल्फी की बात करें तो थोड़ी सी अच्छी लाइट मिलती है फाइव प्रो के अंदर, के ट्वेंटी प्रो में काफ़ी अच्छी डिटेलिंग वाली फोटो मिल जाती है। और ज़्यादा लो लाइट में जाते हैं तो दोनों में फेस में काफ़ी अच्छा जो है जितना विजिबिलिटी होती है उतनी ही मिलती है। थोड़ा लाइट्स के करीब करीब चले जाते हैं तो कुछ ऐसा रिजल्ट मिलता है। यहाँ पर और लो लाइट के अंदर चले गए तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ ऐसा रिजल्ट। फिर हम बात करते हैं लो लाइट की, तो लो लाइट में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाएंगे। पहले लो लाइट, अब नाइट मोड। यहाँ पर सामने विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी दोनों में मिल जाती है, लेकिन एकदम नीचे डार्क एरिया, वहाँ पर आप फ्लोरिंग देख सकते हो। तो फ्लोरिंग जो है, जो ग्लेज वगैरह है, थोड़ी सी हमें ए फाइव प्रो में दिखने विजिबल हो रही है। चीज़ को याद रखना, थोड़ी सी रेड टोन है लेकिन थोड़ी सी विजिबिलिटी मिल जाती है। यहाँ पर दोनों में काफ़ी अच्छी फोटो मिल जाती है लो लाइट में। जब नाइट मोड यूज़ किया तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी फोटो दोनों में मिल जाती है, लेकिन फाइव प्रो में थोड़ी ओवर ही अच्छी मिलती है। अपग्रेड वर्जन है, बादल वगैरह अच्छे से विजिबल हो रहे हैं। और एक नाइट फोटोग्राफ की बात करें तो यहाँ पर बादल वगैरह जो है आराम से आप विजिबिलिटी कर सकते हो। वहाँ पर अगर के ट्वेंटी प्रो की बात करें तो वो भी बहुत ही अच्छा फ़ोन है, ऐसा नहीं है, एट फिफ्टी फाइव प्रोसेसर के साथ है, लेकिन कैमरा उसका भी अच्छा है। आप देख सकते हो यहाँ पर कोई कमी नहीं है, सिर्फ एक सिर्फ लो लाइट कंडीशन में कुछ एक नॉर्मल जगह पर कंडीशन में फ़र्क देखने को मिलता है। मैंने ये छत पर आराम से जो बहुत ही ज़्यादा लो लाइट थी वहाँ पर फोटो क्लिक की तो थोड़ी सी लो लाइट में मैं फाइव प्रो में अपग्रेड वर्जन में थोड़ी सी लाइट अच्छी मिल गई। तो इस चीज़ को याद रखना कि आप कौन से मोबाइल पर ये जो है वीडियो कैमरा टेस्ट देख रहे हो तो आपको भी जो है शायद थोड़ा सा रिजल्ट अलग दिखा रहा हो, शायद जो भी मैं बोल रहा हूँ उससे थोड़ा अलग मिल सकता है, क्योंकि आपके पास I P S, H D plus या एमोलेड डिस्प्ले का जो आप विजिबिलिटी करते हो, तो इस चीज़ को भी आप याद रखना।
हाय फ्रेंड्स, अभी हम बात करेंगे सेल्फी वीडियो रिकॉर्डिंग। आपको यहाँ पर थ्री फाइव प्रो के अंदर थोड़ा सा जूम दिखाई देता है, पर उसके कैमरे के सॉफ्टवेयर के हिसाब से वॉइस भी आपको इन दोनों मोबाइल से मिलेगी। पहले इमेज स्टेबलाइजेशन देखते हैं।
तो ये हो गया इन दोनों मोबाइल का इमेज स्टेबलाइजेशन, आप देख सकते हो। सामने से हल्की सी लाइट्स आ रही है बादलों से, मतलब कुछ ज़्यादा सनलाइट नहीं है, तो इतना व्यू मिल जाएगा। अभी थोड़ी लाइट्स की पोजीशन थोड़ी चेंज हो गई है। तो लो लाइट में थोड़ा सा आपको जो के ट्वेंटी प्रो के अंदर थोड़ा सा रेड जो है फेस देखने को मिल रहा है मेरे ख्याल से। मेन कैमरा रिकॉर्डिंग एक हज़ार अस्सी पिक्सल्स, दोनों मोबाइल में आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पर पहले इमेज स्टेबलाइजेशन की बात करें तो ये हो गया इन दोनों मोबाइल का इमेज स्टेबलाइजेशन, आप देख सकते हो। अभी थोड़ा क्लोजअप शॉट लेते हैं। बैक साइड से काफ़ी ज़्यादा लाइट्स आ रही है। Redmi में थोड़ा सा ज़्यादा फेस विजिबल हो रहा है क्योंकि मेरे ख्याल से वहाँ पर आपको थोड़ा सा कलर टोन ज़्यादा मिल रहा है उस कंडीशन में। अभी थोड़ी सी लाइट जो है सनलाइट सामने से आ रही है, तो इस कंडीशन में आपको इतना व्यू जो देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अभी हम जो एक्सपोजर चेक करते हैं। तो ये हो गया इन दोनों मोबाइल का एक्सपोजर।
चलिए अब बात करते हैं स्लो मोशन की। दोनों में one twenty F P S का भी सपोर्ट मिलता है, इस, इस चीज़ को आप नोट कर सकते हो। लाइट कंडीशन कुछ एक डार्क मोड आप देख सकते हो, कलर टोन सब कुछ यहाँ पर सेचुरेशन सब कुछ आराम से आप देख सकते हो। उसके बाद अगर बात करें दोनों में to forty F P S तो कुछ ऐसा मिल जाता है। दोनों में कोई लेग वगैरह नहीं है, दोनों में कोई हीटिंग का इश्यू नहीं है, ज़्यादा सनलाइट नहीं है, ज़्यादा रोशनी, ज़्यादा गर्मी नहीं है। तो इस कंडीशन में कोई भी हीटिंग टेस्ट तो बताना मुश्किल है, लेकिन लेग वगैरह कुछ भी नहीं है। पहले मोबाइल में रिकॉर्ड हुआ पिक्चर ये फोटोग्राफ वीडियोस, उसके बाद लैपटॉप में एडिटिंग हुआ वीडियो सॉफ्टवेयर में, उसके बाद एक्सपोर्ट करके मैंने फिर यूट्यूब में लगाया, तो काफ़ी सारी जगह पर ट्रांसफ़र होता है। तो ऐसा कोई लेग वगैरह नहीं है अगर डायरेक्ट मोबाइल में देखोगे। दोनों में आपको nine sixty F P S का भी जो है रिकॉर्डिंग मिल जाता है। इस चीज़ को अभी आप नोट कर सकते हो। दोनों में काफ़ी अच्छी रिजल्ट्स मिल जाती है। तो आपने देखा लो लाइट के अंदर और आउटडोर में नाइट मोड के अंदर बहुत ही लो लाइट के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस, अपग्रेड वर्जन बोल सकते हो। यहाँ पर के थर्टी भी शायद आने वाला है, इसकी भी बात हो रही थी, वो भी अपग्रेड मिलेगा। लेकिन दिन ब दिन जो अच्छे मोबाइल आते ही जाएंगे मार्केट में, आप चिंता मत करो। जब भी मोबाइल बाय करना हो, कैमरा देखना हो, आपको प्रोसेसर देखना हो, जो भी चीज़ आपको अच्छी लगती हो ना उस चीज़ को ध्यान में रखकर बाय करो। बैटरी ज़्यादा चाहिए, आप अगर घर से बाहर रहते हो जॉब पर या किसी काम में तो ज़्यादा बैटरी चाहिए, तो उस हिसाब से बैटरी वाला फ़ोन पसंद करो। अपने हिसाब से फ़ोन जो है पसंद करो। काफ़ी सारे लोग सवाल करते हैं कि कौन सा मोबाइल पसंद करें। यहाँ पर काफ़ी अच्छी कलर टोन मिलती है, यहाँ पर नेचुरल टोन भी मिलता है काफ़ी अच्छा। तो आपके ऊपर डिपेंड है, कलर टोन में भी बहुत अच्छी पिक्चर्स मिलती है, नेचुरल टोन में भी अच्छी मिलती है। ये आपकी सोच के ऊपर है कि आपको कौन सा पसंद आता है। तो आप अपने हिसाब से पसंद करो मोबाइल और आराम से बाय करो, सोच समझ कर बाय करो ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना रहे। आज ये मोबाइल काफ़ी अच्छे हैं, अगले महीने में कोई और मोबाइल आएगा, नोट एट प्रो मेरे ख्याल से आज शाम तक या कल तक आने वाला है, तो वो भी शायद इन दोनों से भी अपग्रेड देखने को मिल सकता है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के साथ। तो ये सारी चीज़ें तो होती ही रहेगी, लेकिन जब भी आपको मोबाइल बाय करना हो कुछ दिन आराम से रुको, सोच समझ कर बाय करो ताकि आपको प्रॉब्लम ना रहे। डेली नए मोबाइल आएंगे, डेली नए अपग्रेड वर्जन आते रहेंगे, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। बाकी ज़्यादा देर अगर वेट करोगे तो अभी फाइव जी भी आ जाएगा, तो ये आपके ऊपर डिपेंड है आपको कब मोबाइल खरीदना चाहिए। तो चलिए आज की कैमरा टेस्ट यहीं पर ख़त्म करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।